तो बच्चों, हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वह है चित्र वर्णन, पिक्चर राइटिंग। तो ये तो आपने किया ही है पहले भी, लेकिन इसको करने का तरीका भी आपको आना चाहिए जिससे कि वो चित्र वर्णन हमारा कंप्लीट हो सके। तो चित्र वर्णन क्या है? चित्र वर्णन तो वही है, हमें बस उस चित्र को देखना है और देखकर पहले ये बताना होता है कि ये चित्र कहाँ का है, किस टॉपिक से किस टॉपिक से लिया गया है। तो हमें उस चित्र वर्णन के बारे में पहले लिखना है कि यह चित्र रेलवे स्टेशन का है या फिर आप स्कूल का है या किसी घर का है। तो आपको उस चित्र वर्णन में सबसे पहला पॉइंट यही लिखना होता है कि यह चित्र इस इस विषय का है। तो हम चित्र वर्णन को करते समय किस चीज़ों का हमें ध्यान रखना होता है, तो ये हम समझेंगे। चित्र वर्णन को आ, पढ़ने के लिए, करने के लिए हमें सबसे पहले चित्र को ध्यानपूर्वक देखना है। मैंने ये बात आपको पहले बताई थी और आपके मन में जो भी विचार आ रहे हैं उसके बाद हमें उसको वो लिखना है। चित्र किस विषय में है और क्या बता रहा है, इस बारे में सोचना है। मतलब कि चित्र जो है वो किस विषय में है, क्या बताया जा रहा है उस चित्र के बारे में। चित्र में दिखाई देने वाली सभी चीज़ों के बारे में लिखना चाहिए। चित्र में जो भी चीज़ें दिखाई दे रही हैं, मतलब हमको जो भी चीज़ उसमें दिखाई दे रही है चित्र में, तो वो हमें लिखनी ही चाहिए। जितनी शब्द सीमा दी गई हो उसके अनुसार ही लिखना चाहिए। मतलब चित्र में जो दिखाई दे रहा है उसी के बारे में लिखना चाहिए और जितना बोला गया है सिर्फ उतना ही लिखना चाहिए। वाक्य सरल हो, स्पष्ट हो और सुंदर और एक दूसरे से एक संबंधित होना चाहिए। मतलब उस चित्र से रिलेटेड ही होना चाहिए, जो चित्र है उसी से रिलेटेड वाक्य हमको बनाना चाहिए। तो बच्चों, मैंने चित्रलेखन आपको पहले भी दिया था तो आपने किया होगा। आ, तो मैं आज आपको जो आपकी बुक में है चैप्टर नंबर ट्वेंटी टू, तो उसका मैं आपको एक्सरसाइज में कराऊंगी, पेज नंबर वन ज़ीरो नाइन। तो बच्चों आप देख रहे हो जैसे कि ये जो एक चित्र है, यह चित्र सबसे पहले हम चित्र को अच्छे से देखेंगे कि यह चित्र किसका है। तो हम देखेंगे ये चित्र में क्या है। तो ये चित्र आप देख रहे हो एक घर का है, ठीक है। तो हम सबसे पहले हम उस पॉइंट में लिखेंगे कि यह चित्र एक घर का है। तो उसके बाद हम देख रहे हैं कि इस चित्र में क्या क्या है। तो हम उस चित्र में उस चित्र के कहीं पर भी हम इसको नोट कर सकते हैं, अपने दिमाग में नोट कर लो या आप साइड में कहीं लिख लो कि उस चित्र में क्या क्या दिखाई दे रहा है और उसी के विषय में बस आप वाक्य बनाते जाओ तो आपका जो चित्रलेखन है वो ईजीली कंप्लीट हो जाएगा। जिस तरीके से आप मेक सेंटेंसेस बनाते हो ना तो आपको सिर्फ एक शब्द चाहिए होता है उसके लिए, उसके बाद आप पूरा वाक्य बनाते हो। ऐसे चित्रलेखन में भी आप इस तरीके से कर सकते हो। तो उसको करने का यही तरीका होता है। अब जैसे आप देख रहे हो कि चित्र में कितनी सारी चीज़ें हैं, घर है तो घर से रिलेटेड आपने एक वाक्य बना दिया कि यह चित्र एक घर का है, ठीक है। उसके बाद इसमें लिखा हुआ है, आपने देखो इसमें देख रहे हो एक बूढ़े दादा दादी हैं, तो हम इसमें एक पॉइंट ये नोट्स कर सकते हैं, दादा दादी। और आप देख रहे हो इस चित्र में और क्या दिखाई दे रहा है, सोफ़ा, तो हम एक पॉइंट सोफ़ा लिख सकते हैं। लड़के हैं, लड़के, लड़की भी है एक, मेज़ रखी हुई है, अखबार रखा हुआ है वहाँ पर, और एक कुछ आप देख रहे हो कि एक वहाँ पर फूलदान रखा हुआ है, तो हम फूलदान, तो ये सारी चीज़ पहले हम नोट कर लेते हैं, फिर अकॉर्डिंगली हम फिर उसको चित्रलेखन बनाते समय हम फिर वो वाक्य को करने लगते हैं, तो वो बहुत इजी तरीके से हो जाता है। तो हमने जो फर्स्ट पॉइंट हमने बनाया कि यह चित्र एक घर का है, ठीक है। अब हम दूसरा पॉइंट क्या बना सकते हैं, अब ये दादा दादी हैं तो हम एक पॉइंट ये बना सकते हैं वाक्य कि चित्र में बूढ़े दादा दादी भी हैं। अभी नाना नानी भी हो सकते हैं, ऐसा नहीं है कि दादा दादी हैं, तो जो बच्चे चाहें तो वो दादा दादी लिख सकते हैं और जो चाहें वो नाना नानी भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसमें लिखा है, अब उसके बाद दादी ने देखा चश्मा लगाया हुआ है ना, और दादाजी ने भी लगाया हुआ है, तो हम एक पॉइंट, एक वाक्य इस तरीके से भी बना सकते हैं, दादी चश्मा लगाए दरवाजे पर खड़ी। अब दरवाज़ा भी दिख रहा है तो एक पॉइंट हम यहाँ पर नोट कर सकते थे कि दरवाज़ा, तो कोई बात नहीं, हम यहाँ पर उसको लिख सकते हैं कि दादी चश्मा लगाए दरवाजे पर खड़ी हैं। तो आप देख सकते हो इस चित्र में, तो हमें उसी प्रकार से ये पूरा करना है। दादाजी सोफे पर बैठे हुए हैं। अब सोफ़ा, यहाँ पर हमने एक वाक्य लिया था, ये शब्द सोफ़ा, तो हमने एक वाक्य बना दिया कि दादाजी सोफ़े पर बैठे हुए हैं, एक बच्चा लड़का भी बैठा हुआ है सोफ़े पर, तो हम एक वाक्य इस तरीके से भी बना सकते हैं। तो नेक्स्ट जो है लड़के, अब लड़के यहाँ कितने हैं, तीन छोटे लड़के व एक लड़की, तीन छोटे लड़के, एक दो तीन और एक लड़की है, तो तीन छोटे लड़के व एक लड़की अपने दादाजी के साथ मस्ती कर रहे हैं। तो आपको चित्र में दिखाई दे रहा होगा कि वो लोग काफ़ी खुश हैं, तो वो अपने दादाजी के साथ खेल रहे हैं, मस्ती कर रहे हैं। दादाजी या नाना जी, आप जो भी चाहो वो लिख सकते हो। उसके बाद आप देख रहे हो कि कमरे में कुछ और दिखाई दे रहा है आपको, आपने एक शब्द जो बनाया वो है मेज़। तो कमरे में मेज़ रखी हुई है, मेज़ पर क्या है, अखबार है। आप एक ऐसे पॉइंट बना सकते हो कि एक कमरे में एक मेज़ रखी है, जिस तरीके से यहाँ लिखा है कमरे में एक मेज़ रखी है। मेज़ मैंने लिखा है यहाँ पर कमरे में एक मेज़ पर अखबार है, तो हम एक पॉइंट ऐसे बना सकते हैं कि कमरे में एक मेज़ रखी है, उस मेज़ पर अखबार है। तो यहाँ पर ये थोड़ा छोटा है, यहाँ पर स्पेस नहीं थी तो मैंने इस तरीके से वाक्य बना दिया कि कमरे में एक मेज़ पर अखबार है। और दूसरे कमरे में, अब आपको यहाँ पर देख रहे हो कि फूलदान मैंने यहाँ पॉइंट में लिखा है, तो हमने ये वाक्य बना दिया कि दूसरे कमरे में फूलदान है। तो हमारा ये वाक्य इस तरीके से पूरा कंप्लीट हो जाएगा और हमारा चित्रलेखन का जो पार्ट है वो भी कंप्लीट हो जाएगा। तो हम चित्रलेखन करने का सही तरीका यही होता है कि हम चित्र में से जो चित्र दिखाई दे रहे हैं उनके शब्दों, उनको हम एक साइड में लिख लें, उसके बाद हम उस पर वाक्य बनाएं, तो हमारा चित्रलेखन कंप्लीट हो जाएगा। तो बच्चों, आपको ये चित्रलेखन वाला पार्ट समझ में आ गया होगा। तो आप इस एक्सरसाइज को अपनी बुक में ही कर सकते हैं, इतनी स्पेस है कि आप उसको इजीली लिख सकते हैं। धन्यवाद।